हेलो एवरिवन वेलकम टू वाइफाइ स्टडी विच आ पार्ट ऑफ अनकेडमी गरूप दोस्तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कुछ और इंपोर्टेंट कोशन आंसर का कुईक रिविजन तो प्लीज आप इस वीडियो को सुरू से लेकर अंट तक देखेग दोनों क्लासिस का नोटिफिकेशन आपको यहीं इसी ग्रूप पे मिल जाता है प्लस सब्सक्रिप्शन के सारे बेनिफिट मिल जाएंगे लाइब क्लासि स्टक्चर्ड कोर्स वीकली टेस्ट और यह तब मिलेंगे दोस्तो जब आप किसी भी कैटेगरी में प्लस सब्सक्र सारी चीज़े मिलने वाली आप लोग को और इसमें डिरेक्ली आप इसकेन करके भी बारकोड को एंडूल कर सकते हैं कि दोस्तों एक बिग एनाउंसमेंट है स्कॉलसिप टेस्ट का जो कि 26 जून को ओने वाला है इसमें 100 परसेंट तक का स्कॉलसिप और रेंक वन को लेपट आईकोनिक के फीचर है पराईटिन डाउट सोलिंग पराईटिन लाव क्लश भी देचल में देख सकते हैं दोस्तों सारे टैसे सोरां से फृडियो पर देखते दोस्तो आज की वीडियो का पहला कोशन है आज जीवन उपलब्दियों के लिए अधिकारिक संखाय की में पर्थम प्रोब PC महाल नोबिस प्रुषकार से किसे संबानित क्या गया है तो इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा बिलकुल चकरवर्ती रंग राजन यानि की ऑप्षन हो जाएगा दोस्तो बी राइट आंसर देखे जिस भी कोशन का आंसर पता होगा तो नीचे कमेंट बोक्स में जरूर बताएगा दोस्तो अगला कोशन आता है कोशन है हट्टी संखदान किस राज़्य में इस्तित है देखे हट्टी गोल्ड माइन जो है दोस्तो यह लिमेटेड यह एक कमपनी है जो भारत के करनाटक राज़्य में इस्तित है इसकोशन का राइट आंसर क्या होने वाला है आपका ऑप्शन D करनाटक में और इसकी स्थापना होई थी 1947 में यह भी आप लोग याद रख सकते हैं दोस्तो खरीब की फसले बोई गई थी या बोई जाती है तो खरीब की फसले जो है दोस्तो वो बोई जाती है दक्सिन पस्चिम मौनसून की सुरुआत यानि की राइट आंसर आपका ऑप्शन यह हो जाएगा ठीक है तो दक्सिन पस्चिम मौनसून की सुरुआत के दोरान क्रीफ फसलों का मोसम जुलाई अक्टूबर से होता है यह आप याद रख सकते हैं अगला कोशन आता है जादू गोडा की खदानों किसके लिए परसीद है तो राइट आंसर इस यूरेनियम यानि कि D आपका सही आंसर हो जाएगा जादू गोडा खदान दोस्तों भारत की ज 1967 में ओप्रेशन शुरू किया और यह भारत की पहली यूरेनियम खदान थी इस खदान में जमा 1951 में खो जागया था ये भी आप लोग याद रख सकते हैं दोस्तों नेक्स है किर्सी मंत्राले ने खदान की परिवैन की सुविधा के लिए कौन से आप लूंच किया है तो गाइस इस कोश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल किसान रथ किसान दोस्तों किर्सी मंत्री ने रेंदर सिंग तोमर ने तलाबंदी के दोरान खदानों और परिवैन की सुविधा के लिए किसान रथ मोबाइल अप लूंच किया था ठीक है ना दलन एक अच्छा सरोथ है दोस्तों दलन एक अच्छा सरोथ है किस चीज़ का प्रोटीन का तो राइट आंसर इस भी यह आप लोग या दखेगा कोशन है आयतन से वायू का 21 परतिशत भाग खालिस्थान है तो बाइट आंसर आपका हो जाएगा एक्छल में 20.9 परसेंट है तो एप्रोक्स आपका 21 परसेंट हो जाएगा 20.9 परसेंट ठीक है और नाइट्रोजन कितनी है दोस्तो 78 परसेंट ठीक है और बाकी आपकी ओरगन गैस है 0.9 परसेंट और अधर गैसी है 0.17 परसेंट और कार्बन डिये ओक्साइड है 0.03 परसेंट तो यह सारी चीज़े आप लोग याद रख सकते हैं नेक्स कोश्चन है दुनिया की सबसे गैरी जील दिखे बेकाल जील जो है यह मंगोलियाई सीमा के उत्तर में पढ़ती है दोस्तो ठीक है ना इस कोश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बेकाल जील है तो यह आप लोगों को याद अखना है चलिया दोस्तो बंगलदेश का राष्टे पसू क्या है तो बंगलदेश का राष्टे पसू है रोयल बंगाल टाइगर ठीक है रोयल बंगाल टाइगर साही बंगाल टाइगर जो है बंगलदेश का राष्टे पसू है और बंगलदेश में इसकी जो आबादी है दोस्तो अभी वर भारत में सबसे पुराना तेल चेतर है डिगबोई यानि कि D is the right answer देखे डिगबोई जो को भारत का सबसे पुराना तेल चेतर उत्पाधन चेतर जो है दोस्तो होने का गोरप्राप्त है डिगबोई रिफाइनेरी जो अब इंडियन ओयल कोर्पूरिशन का एक डिवीजन है अब इंडियन ओयल कोर्पूरिशन लिमिटिड के असम ओयल डिवीजन का हिस्सा ये बन गया था दोस्तो ठीक है ना चलिए नेक्स कोशन है संग मरमर खालिस्थान का रुपांतरीत रूप है तो चूना पत्थर काले में स्टोन इस कोशन का राइट आंसर होगा या आप लो केंद्रे सूची में दोस्तो आता है बिल्कुल सही है डिफेंस भी आ जाएगा इंट्रेस्टेट ट्रेड अन कोमर्स भी आ जाएगा बैंकिंग भी आ जाएगा यानि कि ओल अप दीज इस कोशन का राइट आंसर होगा ठीक है ना कोशन है आपका ग्राम पंचात को अपनी भूमी का निभाने और जिम्मेदार बनाने के लिए एक महतपून कारक है तो इस कोशन का राइट आंसर होगा ग्राम सभा ठीक है यानि कि बी इस दा राइट आंसर ग्राम सभा दोस्तो ग्राम पंचात को अपनी भूमी का निभान और जिम्मेदार बनाने के लिए मैदपूर्ण कारक है ग्राम सबा उन सभी वैसकों के एक बैठक है जो पंचाद द्वारा कवर किये गए छेतर में रहते हैं तो यह आप लोग को याद रखना है ठीक है और छेतर में रहने वाले कोई भी व्यक्ति दोस्तों जो वैसक है जो अठारा वर्स या उससे अधिक है ग्राम सबा का सदश्या होता है यह आप लोग याद रखेगा नेक्स कोशन आता है आपका भारत में राज्यस्थर पर मंत्रियों की निक्ति कौन करता है तो राज्यस्थर पर एक राज्यपाल होता है जिसमें राज्य की कारेकारी सक्तिया सविधान द्वारा निहित होती है लेकिन राज्यपाल दोस्तों नाम मात्र के परमुख के रूप में कारे करते है वास्तव में जो कार्यकारी सक्ति होती है दोस्तों वो किसके पास होती है मुख्यमंत्री के पास होती है मुख्यमंत्री की अध्यक्सता में मंत्री प्रिशद द्वारा की जाती है ठीक है नेक्स कोशन है वीवी जो किस वाद्य अंतर के लिए परसीद है वाइलेन दोस्तों य पर करना डखना है तो ये भी आप लोगों को याद अखना है मंत्राले ने सूचना प्रद्योगीक अधिनियम 2000 के किस अनुभाग के तहट अपनी सक्ति का उप्योग करते हुए 59 एप का परतिबन लगा दिया है तो इस कोशन का राइट आंसर होगा section 69a is the right आंसर तो ये आप लोगों को याद अखना है दोस्तो कोरोना वाइरस के लिए positive test किये गए रोग्यों के उप्चार के लिए किस राज्या के इंसासित प्रदेश ने भारत का पहला plasma bank launch किया है तो दोस्तो देखिए नई दिल्ली में कोरोना वाइरस के लिए प्रिक्शन के लिए रोग्यों के उप्चार के लिए भारत का पहला plasma bank launch किया गया है तो इस question का right answer हो जाएगा दिल्ली आनिकि D is the right answer चले next question है दोस्तो MSMEs ने launch a new portal of MSMEs registration name the portal तो इस question का पहले तो आप यह जान लिजे कि MSMEs क्या होता है यह होता है दोस्तो आपका micro, small and medium enterprise micro, small and medium enterprise ठीक है ना तो इस question का right answer होगा उदम यानि की B right answer हो जाएगा चले next question आता है कि किस bank और भारत सरकार ने तमिलनाडू सरकार के साथ एक समझोते परस्ताक्सर किये ताकि तमिलनाडू राज्या में कम आये वाले समों को किफायती आवास तक पहुँच प्राप्त करने में मदद मिल सके तो इस question का right answer होने वाला है world bank इस दा right answer यह आप लोगों को या दखता है भारत के थोक मुल्य सुचकांग का अधार वर्स क्या है दोस्तो इस question का right answer हो जगर 2011-12 ठीक है यह आप लोगों को या दखता है थोक मुल्य सुचकांग का उप्योग दोस्तो मुद्रस्विती को मापने के लिए किया जाता है है ना तो यह आप लोगों को या दखता है question है एकिकरत अर्थविस्था परणाली में कौन अर्थविस्था को नियंतरित करता है तो सरकार the government is the right answer next question है भारत की पहली पंचवर्सय योजना किस मोडल पर आधारी थी तो दोस्तो भारत की पहली पंचवर्सय योजना आधारी थी है रोड डोमर मोडल पर यानि की right answer is option है तो यह आप लोग को याद अखना है next question है भारत निर्मान योजना किस वर सुरू की गई थी तो भारत निर्मान योजना सुरू की गई थी 2005 में तो यहाँ पर right answer आपको option D होने वाला है भाई भारत सरकार द्वारा 2005 में दोस्तो भारत निर्मान योजना सुरू की गई थी और यह योजना गरामीन बुन्यादी धाचे के विकास के लिए सुरू की गई थी ठीक है चले सबसे बड़ा खेल आयोजन Oliempik खेल पहली बार किस स्थान पर आजित किये गए थे तो सबसे पहले यह आजित किये गए थे दोस्तो देखे यहाँपे एकर मैं बात करूं लूम्पिक खेल दुन्या के सबसे बड़ा खेल आया जित होता है और यह हर चार साल के बाद आयजित किया जाता है यह दोस्तो 1896 में ओलम्पिक खेल एथेन जो कि कहाँ पर है ग्रीस में आयजित किये गए थे यह आप लोग को या दखना है और पहले ओलम्पिक खेलों में दोस्तों कुल 13 देशों ने भाग लिया था यह भी आप लोग किया दख सकते है आश्या करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक कर दीजेगा और ऐसी बहुत सारी वीडियो मैं अनकेडमिक के लर्निंग एप पर लेता हूँ दोस्तों अनकेडमी के लर्निंग एप पर आप लोग को क्लास जोइन करनी है तो कैसे जोइन करोगे आपको जोइन करना है दोस्तो वहाँ पर या तो सोरम बलिक ओफिशल नाम से मतलब सोरम बलिक नाम से आप सर्ज करके जोइन कर सकते हैं या फिर दिन में SSC करेटिगरी में 30 बजे और रात में 11 बजे यह दो स्पेशल क्लासिस होती हैं आप इन दोनों को जोइन कर सकते हैं दिन में 30 बजे और रात में 11 बजे बहुत मज़ा आता है दोस्तो आप एक बर join करके देखिएगा आपकी rank भी पता से लेगी कि अभी आप कहाँ पर stand करते हैं ठीक है मिलते है next class में चलिए और देखे गाइज एक बहुत ही अच्छा feature जो की unacademy पर आपको मिल जाता है जहां पे आप report कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो की study से related नहीं था तो आप उसको report करके अपना prize win कर सकते हैं ठीक है नीचे ही description box में आपको एक form मिल जाएगा जिसमें आप ये चीजे भेज़के और जो सबसे पहले भेज़ेगा उसको prize मिलेगा ठीक है वाकि thank you so much guys चैनल को subscribe कर लीजेगा पीडिया भी आप डाउनलोड कर सकते हैं बैल आइकन को on रखे और वीडियो को like और share करना भूलिएगा मत ठीक है और देखे अनकेडमी पर मेरी दो special classes हो रही है इसके बारे मैं बता देता हूँ एक तो दिन में होती है दोस्तो धाई बज़े ठीक है और एक होती है रात को 11 बज़े दोनों ही important है और दोनों classes को आप कैसे देख पाऊगे नीचे description box में मेरी profile का link आपको मिल जाएगा अनकेडमी profile का link उस पे click करना है follow कर लेना है और follow करते ही आपके पास notifications आने start हो जाएंगे ठीक है तो चले मिलते है next class में thank you so much